कॉंग्रेस हमेशा बाटो और सत्ता पाओ के फॉर्मिले पर चली है कॉंग्रेस ने बार बार ये सित्य किया है कि वो एक गैर जिम्मेदार दल बन गया है वो अभी भी तेश को बाटने के लिए नए नए ने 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 गड़ रही है कॉंग्रेस समाज को बाटने का फॉर्मिला लाती रहती है कॉंग्रेस देश के मतदाताओं को गुम्रा करने से बाज नहीं आ रही है कॉंग्रेस का फॉर्मिला साफ है कि मुसल्मानों को डराते रहो उनको भाय दिखाओ उनको वोट बेंक के कन्वर्ट करो और वोट बेंक को मजबूत करो कॉंग्रेस के एक भी नेता ने आज तक कभी नहीं कहा कि हमारे मुसलिम भाई बेहनों में कितनी जातियां होती है मुसलिम जातियों की बात आते ही कॉंग्रेस के नेता पर मुँपर ताला लगा कर बैठ जाते हैं लेकिन जब भी हिंदू समाज की बात आती है तो कॉंग्रेस उनकी चर्चा जाती से ही शुरू करती है कॉंग्रेस की नीती है हिंदू की एक जाती को दूसरी जाती से लड़ाओ कॉंग्रेस जानती है कि जितना हिंदू पटेगा उतना ही उसका फायदा होगा कॉंग्रेस किसी भी तरीके से हिंदू समाज में आग लगाए रखना चाहती है ताकि वो उस पर राज नितिग रोटियां सेखती नहें भारत में जहां भी चुना होते हैं वहां कॉंग्रेस यही फॉर्मूला लागू करती है अपना वोट बैंक पक्का करने के लिए कॉंग्रेस समाज में जहर घोलने के हर हतकंडे अपना रही है कॉंग्रेस पुरी तरह से सांप्रदाइक और जातिवाद का चुनाव लड़ती रहती है हिंदू समाज को तोड़ कर उसे अपनी जीत का फॉर्मूला बनाना यही कॉंग्रेस की राजनिती का आधार है कॉंग्रेस भारत के सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की भावना का दमन कर रही है सनातन परंपरा का दमन कर रही है जिस कॉंग्रेस ने इतने वर्षों तक देश पर राज किया वो सत्ता में वापस के लिए इतनी बैचेन है कि हर रोज नफरत की राजनिती कर रही है कॉंग्रेस की पुरानी पीडी के नेता भी बेबस है असहाय है कि उनकी इस पार्टी की क्या स्थिती हो गई है कॉंग्रेस की ये स्थिती होने वाली है कॉंग्रेस नफरत फैलाने की सबसे बड़ी फैक्टरी बनने वाली है ये गांधी जी ने आजादी के बाद ही समझ लिया था इसलिए ही गांधी जी ने कहा था कि कॉंग्रेस को खत्म कर देना चाहिए कॉंग्रेश खुद खत्म नहीं हुई लेकिन आज देश को खत्म करने पर तुली हुई है इसलिए हमें सावधान रहना है सतर्क रहना है साथियों मेरा पक्का विश्वास है समाज को तोड़ने की आज जो कोशिच हो रही है ऐसी हर साजिश को महराष्टर के लोग नाकाम करके रहेंगे महराष्टर के लोगों को देश के विकास को सर्वो पर ही रखते हुए एक जुट होकर बीजेपी महायुति के लिए वोट करना है हरियानातर भाचपा जिंकली अता महराष्टर या पिक्षा मोठा विजय मिलवाय चाहे झाले होकर टुट होकर बीजेवा के लिए टुट के लिए बीजेगे